हेलो बच्चों, नमस्कार। और मैं आपका स्वागत करती हूँ एक ऐसे सेशन में जिसके बारे में आजकल आप बहुत सारी न्यूज़ देख रहे होंगे, जहां पे वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने हमें पहले ही चेतावनी दे दी है। बट बहुत सारे बच्चे अभी भी नहीं जानते, बहुत सारे लोग नहीं जानते हैं कि एग्जैक्टली mpox क्या है, क्यों इसको as emergency of international concern बोल दिया गया है, क्या ये कोविड की तरह है, क्या ये भी लॉकडाउन ला सकता है, क्या इसका इफेक्ट हमारे दिनचर्या पे भी पड़ने वाला है। तो बच्चों आओ इन सब के बारे में समझते हैं, क्योंकि it is going to be a one very important information session for you guys and this is your favourite Garima ma'am. तो चलिए स्टार्ट करते हैं बच्चों। तो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं, ये मेरा टेलीग्राम है जहां पे आपको सारी daily quizzes, chapter wise PCB के नोट्स सब कुछ मिल जाएंगे, तो इसे ज्वाइन कर लेना, ठीक है। अब आगे चलते हैं मेरे प्यारे बच्चों। तो सबसे पहले पॉइंट्स टू बी डिस्कस, आज के इस वीडियो में हम क्या क्या डिस्कस करने वाले हैं। सबसे पहले mpox है क्या, क्यों इसे पैंडेमिक बोला गया है। Pandemic is something which is affecting all our countries. एक होता है एंडेमिक, एक होता है you know pandemic, epidemic, बहुत सारे वर्ड्स हैं। बट पैंडेमिक is something जब वो पूरे संसार भर में फैलने के लिए तैयार हो चुका है। क्या क्या Symptoms है, क्या क्योर है, क्या प्रिवेंशन है, इसके बारे में हम पॉइंट टू पॉइंट डिस्कस करने वाले हैं इस पर्टिकुलर वीडियो में। तो आइए सबसे पहले आते हैं कि ब्रेकिंग न्यूज, जैसे कि आप देख सकते हैं कि WHO ने यहाँ पे लिखा है, WHO director general declares mpox outbreak a public health emergency of international concern. तो ये एक इंटरनेशनल कंसर्न है, पैंडेमिक प्रॉब्लम है, हर जगह फैलती जा रही है, ठीक है। So it is a concern. तो कैसा दिखता है mpox, ये देखिए इकोनॉमिक टाइम्स में इसका पूरा आर्टिकल छपा है, जहां से मैं आपके लिए फोटो लेके आई हूँ। Mpox virus mutating faster into new strains, here's why you should be worried. तो ये एक तरह का वायरस है, एक तरह का बैक्टीरिया नहीं है। और आपको पता है वायरस की वैक्सीन जितनी जब तक बनती है तब तक तो वो स्ट्रेन ही बदल चुका होता है, ठीक है। तो ये कुछ इस तरीके से दिखेगा अगर ये देखिए mpox है, ठीक है। अब इसके बारे में देखते हैं कैसे हो रहा है। So what is mpox? First discovered in 1970, तो 1970 में ये डिस्कवर हुआ था in Democratic Republic of Congo. Initially in Africa था, ठीक है। Now in recently, अगर हम रिसेंट वन मंथ की बात करें तो एक करीबन 12 देशों में mpox फैल चुका है और ये कुछ इस तरीके से दिख रहा है। इसके न्यू वेरिएंट्स है जो हमें बार बार देखने को मिल रहे हैं और ये काफी खतरनाक भी हैं। इसके अलावा हम देखते हैं mpox को आम भाषा में मंकी पॉक्स भी बोला जाता है। ये उसी परिवार से बिलोंग करता है जो बेसिकली वर्ल्ड से इरेडिकेट हो चुका था, यानी कि स्मॉल पॉक्स। स्मॉल पॉक्स एक ऐसी बीमारी थी जो वर्ल्ड वॉर टू में बहुत ज्यादा देखी गई थी, बट उसे बार बार वैक्सीनेशन देने के बाद उसे वर्ल्ड से इरेडिकेट कर दिया गया था। बट इसका एक और वेरिएंट है चिकन पॉक्स, जो आज भी हम सब लोगों के बीच में रहता है।
एक और वेरिएंट निकल के आया है इसी परिवार की फैमिली से जिसका नाम है मंकी पॉक्स। मंकी पॉक्स में क्या हो रहा है इसको देखते हैं। तो इसके दो स्ट्रेन है यहाँ पे, एक है क्लैड वन, एक है क्लैड टू। अगर क्लैड वन की बात करें तो इसके सीवियर Symptoms होते हैं, ठीक है, इजीली डिटेक्ट हो जाता है। Our immune system not ready to fight causes fatality, मतलब कि काफी खतरनाक है। वहीं पे अगर दूसरे की बात करें तो क्लैड टू के माइल्ड Symptoms है, इसलिए इसे डिटेक्ट करना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। इसे बॉडी खुद से फाइट कर लेती है, बट इसमें बहुत ज़्यादा फेटल रेट इसका नहीं है। तो यानी कि क्लैड टू कह सकते हैं कि एक ऐसा वेरिएंट है जिससे हम खुद फाइट कर सकते हैं। नाउ वाई पैंडेमिक अलर्ट, क्योंकि mpox इंडिया में अगर बात करें तो two years back UAE one person came to Kerala. दो साल पहले यूएई से एक इंसान आया था mpox के साथ, क्लैड टू इन्फेक्टेड था केरला में, ठीक है। Why clade 1 isn't is dangerous? Can be transmitted through areas that are dark, cool, low humid, non-living areas, ठीक है। Can survive up to 15 days. तो ये ऐसे एरिया से ट्रांसमिट हो सकता है और ये 15 दिन तक सर्वाइव कर सकता है क्लैड टू, ठीक है। Symptoms, क्योर एंड प्रिवेंशन की अगर बात करें तो Symptoms की बात करें तो क्लैड वन एंड क्लैड टू के जो Symptoms है वो करीबन सेम ही आते हैं, बट एक बहुत भयंकर रूप ले लेता है, एक ज्यादा भयंकर रूप नहीं लेता है। जैसे कि body rashes, pimple type, blisters type पूरे शरीर पे निकल जाएंगे, फीवर होगा, स्वॉलन लिम्फ नोड्स है, headache, chills, cough, body ache, sore throat, ये सारी चीजें। तो मैं कहूंगी अगर सबसे बड़ा कोई सिम्टम है वो है बॉडी रैशेस, क्योंकि देखो यार चिल्स, हेडेक ये सब तो आम कफ में भी हो ही जाता है, ठीक है। फिर आते हैं vaccine. M V A B N is a vaccine, monkey pox की वैक्सीन है थैंकफुली, क्योंकि चिकन पॉक्स बहुत ज़्यादा होता है और आपको पता है उसकी वैक्सीनेशन भी लोग कराते हैं और ये कहीं ना कहीं उसका वेरिएंट ही है। Now how we can avoid mpox, भाई हाथ धो, कोविड के टाइम से सिखाया था, आज भी वही कर रहे हैं, ठीक है। अल्कोहल बेस्ड सैनिटाइजर आप अपने साथ रख सकते हैं, जैसे कि मेरे पास हमेशा रहता है ये वाला, ठीक है। इन्फेक्टेड पर्सन है तो उसे आइसोलेट कर दीजिए। फेस मास्क आप पहन सकते हैं अगर आप इन्फेक्टेड पर्सन के पास जा रहे हैं तो। कंटेमिनेटेड सरफेस को टच ना करें और हमेशा पका हुआ खाना खाएं, हाफ कुक्ड फूड ना खाएं, स्पेशली बारिश के दिनों में, क्योंकि ये टाइम सारी बीमारियों के लिए सबसे अच्छा होता है। Follow these don'ts to avoid mpox, ठीक है। जैसे do not touch the rashes of the infected person, do not share the clothes with infected person, वही खाना मत खाइए जो इन्फेक्टेड पर्सन खा रहा है, ठीक है। अच्छे से हाथ पूरा घर सैनिटाइज करके रखें, ठीक है। तो साफ सफाई तो ओपी लेवल पे आपको रखनी है। तो ये थी पूरी जितनी इन्फॉर्मेशन हमको अभी मिल सकी WHO की साइट पे, वो सारी हम आपके लिए लेकर आए हैं बच्चों। तो मैं यही कहूँगी सुरक्षित रहें और मेक श्योर कि आप इन्फॉर्मेशन आसपास के लोगों तक भी फैलाएं, क्योंकि देखो बेटा अगर हम इन्फॉर्मेशन नहीं देंगे, अगर हम सबको पास नहीं करेंगे तो वही है ना, जैसे कोविड के टाइम पे हुआ था वैसे ही फंस जाएंगे। तो शुरू से ही सतर्क रहेंगे तो उस वाले लेवल तक हम नहीं पहुंचेंगे। ठीक है बच्चों, तो वीडियो को ज़रूर शेयर करें, लाइक करें एंड चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरी एनसीईआरटी हाईलाइट सीरीज जिसमें मैं पढ़ा रही हूँ उसे ज़रूर देखें। ठीक है, कैसे लगा do let me know in the comment section. Thank you so much.